हेलो मैं हूँ हरीम और अपसे थोड़ी देर में इंडिया और बांगलदेश का मैश शुरू होने वाला है वर्ल कप के मैश की वज़े से लंच बॉक्स खोलने में थोड़ी सी देर हो गए लेकिन लंच के बिना काम भी तो नहीं चलता जरा सोचिए लंच में एक ऐसी डिश सामने आ जाये जिसे देख कर समझ में ही ना आये की आखिर बना क्या है तब तो पहली बाइट उठाने में अजीब सा डर लगने लगता है लेकिन अगर लंच बॉक्स सलमान के घर से आया हो तो फिर ये डर छूम मंतर हो जाता है और नई डिश को कम से कम एक बार टेस्टो करने की हिम्मत जग जाती है तो देखते हैं सलमान ने क्या भेजा है लंच बॉक्स के दर्शकों के लिए ने कागज और पेंसिल और उस पर थिरकती सलमान की उंगलिया ना ये पहली बार था और ना आखरी जब कोरा कागज देखकर सलमान की उंगलिया मचल उठी हो जत्तो जहत कुछ पलों की थी लेकिन जजबात जमाने भर के भरे थे आड़ी तिर्शी कुछ लाइनों को खीच कर कोरे कागज पर जाने क्या हो केरने की कोशिश कर रहे थे सलमान जाने क्या कहा जाने किसको कहा जाने किसने सुना सलमान का कोड डीकोड सल्मान अक्सर खुल कर कुछ नहीं कहते लेकिन अपने दिल में छुपी बातों का इधार करने से भी नहीं चूपते शायद उनका अंदाज बया ही कुछ और है हमने सल्मान की इस कोड लांगविज को धीकोड करनी की कोशिश की और इस स्केच के साथ सुनाई दे रही म्यूजिक पर दी ये धुन तो सल्मान की एक तुरानी फिल्म के गाने की थी जिसने हर दिल जो प्यार करेगा वाले सूपर हिट गाने की यादे ताजा कर दी लेकिन इस sketch के साथ सल्मान ने जो लिखा था उसका एक एक love किसी टूटे हुए दिल की कहानी बया करता है सल्मान ने social media पर लिखा ये sketch बनाने के दौरान वो वक्त याद आ गया जब मेरे दोस्त साधित नारियार वाला ने हर दिल वाला गाना और dialogue लिखा था उस समय मैं सोचता था कि ये अपने आप में मुकमल है लेकिन जिस लेकिन पर सल्मान ने instagram पर अपना message अधूरा छोड़ा वहीं से शुरू की उसके आगे की कहानी जिसमें सल्मान ने लिखा इतना करो कि कभी कम न पड़े पर साला कम पड़ी जाता है अब जिसके लिए सल्मान ने लिखा उस तक ये पहुचा या नहीं इसका तो पता नहीं लेकिन तुक्का मारने वालों का निशाना सीधे जाकर सल्मान की खास दोस्त कर्ट्रीना पर लगा जिन्होंने कुछ ही दिन पहले सल्मान को instagram पर ज्यादा active होने की सलाह दी थी जरीये लोगों से जुड़ते रहे हैं अपने फैंस के करीब रहने के लिए हाथ में पेंसिल या ब्रश उठाने में सल्मान को कभी हिचक नहीं होती एक बार तो एक फिल्म की शूटिंग के दौरान सल्मान करीना कपूर और कबीर खान के साथ आधी रात को एक गाउं की पेंटिंग में जुड़के थे गाउं की दिवारों का रंगों रोगन करने में सलमान ने फिल्म के कलाकारों से लेकर कैमरा मैन और क्रू के बाकी सदस्यों को भी ऐसा लगाया कि रातो रात गाउं का चहरा बदल किया आज सलमान के रंग में जिस तरह से फिल्म इंडस्ट्री रंगी नजर आती है उसी तरह सलमान कई बार खुद भी सतरंगी रंगों में अपने करीबियों को रंग से नजर आते है सलमान के दिल पर राज करने वाला उनका भांजा आहिल भी रंगों के इस खेल में जब देखो तब वोली खेलतर नजर आता है और सल्मान भी जमाने भर को खुशियों के रंगों में रंगने में जुटे रहते हैं